देखिए बॉस, मैं आपको बड़ा साफ कह दूं, राहुल गांधी जब पार्लियामेंट में बोलता है मैं सेरिडॉन लेता हूं क्योंकि मुझे सरदर्द आता है। उनके भाषण के कारण किसी को कोई परेशानी नहीं है। ये जो वो आज मुद्दा उठा रहे हैं ये वो इसीलिए उठा रहे हैं क्योंकि उनको मालूम है कि वायनाड के एमपी होते हुए वायनाड में उन्होंने क्या नहीं किया है या क्या किया है उसके बारे में काफ़ी सारे प्रश्न निकलने वाले हैं, उठाने वाले हैं, उठने वाले हैं। उसको किसी तरह से वहाँ का उस टॉपिक से डिस्ट्रैक्ट करके लोगों को डिफ्लेक्ट करना, करने की कोशिश में है राहुल गांधी। और ईडी ईडी करते करते वो सोच रहे हैं कि लोग भूल जाएंगे कि वायनाड में क्या हुआ है। वायनाड में 300 से ज़्यादा लोग मारे गए हैं, का गरीब लोगों के घर, उनके परिवार उजाड़े गए हैं। वहाँ के एमपी राहुल गांधी हैं, उसके बारे में वो बोले, उसके बारे में कहे कि उन्होंने पिछले 5-6 साल क्या किया। यूपीए सरकार को जब एक्सपर्ट कमेटी के रिपोर्ट दिया गया था 9 में 10 में कि वायनाड में बहुत सारा रिस्क बढ़ रहा है, उन्होंने क्या किया, ये सब बोले, ना कि दू-, लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए कोई भी, अ, 2 बजे उठ के कुछ भी बोल दे और ट्वीट कर दे, इससे कुछ होने वाला नहीं है। वायनाड में, अ, वहाँ के एमपी का जो दायित्व था उन्होंने निभाया है कि नहीं, जब उनका सरकार था यहाँ पे दिल्ली में उन्होंने क्या किया या नहीं किया उसके बारे में प्रश्न उठने वाले हैं, उठाने वाले हैं, उसका वो आंसर दे। देखिए, वो, वो मुझ, हम सबको मालूम है कि इंडी अलायंस की समाजवादी पार्टी हो या डीएमके हो या कांग्रेस हो, वो लूट और करप्शन के राजनीति में विश्वास करते हैं। वो तो हमने देखा है, 10 साल 4 से 14 जो देश में लूट और करप्शन का एक माहौल बनाया गया था, हमने सब, अ, भुगता है, हमने देखा है। वो चाहते ही हैं, लेकिन देश की जनता ने ये नहीं चाहता। इसीलिए तो तीसरी बार नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाए हैं।